Dear children, Assalamu alaikum. Class 4th, subject EVS, topic Chuskit goes to school. कल हमने इसका आधा जो था सबक हमने पढ़ा, आज आधा हम आज पढ़ेंगे। All day Chuskit used to sit near the window and draw pictures. Her mother Amali said that Chuskit made the best drawings. This made Chuskit happy. But Chuskit was happier when one day her father Abali got a chair which had wheels. She quickly learned how to sit in the chair and how to move it back and forth. पूरा दिन चुस्कत खिड़की के पास बैठ के तस्वीरें बनाया करती थी। उसकी माँ कहती थी कि चुस्कत बहुत अच्छी तस्वीरें बनाती है, तो ये सुन के चुस्कत खुश हो जाती थी। लेकिन एक दिन वो बहुत ज़्यादा खुश हुई उस दिन जब उसके फादर ने उसके लिए व्हील चेयर लाई, तो वो बहुत जल्दी उस व्हील चेयर पे बैठना सीख गई और उसको आगे पीछे लेना, उसको चलाना सीख गई। Chuskit was so happy now that she did not need her father to carry her everywhere. When she wanted to go out, she would tell her mother to put her in the wheelchair. Now she could come outside on her own. Chuskit was so happy now that she did not need her father to carry her everywhere. अब चुस्कत बहुत ज़्यादा खुश हो गई थी क्योंकि अब उसको ये लगता था कि अब उसको उसके पापा की ज़रूरत नहीं पड़ेगी हर जगह पर आने जाने और ले जाने के लिए। When she wanted to go out, she would tell her mother to put her in the wheelchair. जब उसको बाहर जाना पड़ता था तो वो अपनी माँ को कहती थी कि वो उसे व्हील चेयर पर बिठा दे। Now she could come outside on her own. तो वो फिर उस व्हील चेयर को खुद ही घर से बाहर जब उसको जाना पड़ता था वो ले जाती थी उसे।
Chuskat would see the other children every morning. They would be laughing and playing on their way to school. She wished that she could also go with them. Chuskat would see the other children every morning. Chuskat जब हर सुबह दूसरे बच्चों को देखती थी they would be laughing and playing on their way to school. वो स्कूल के रास्ते पे जाते हुए खेलते थे और हंसते हुए उन्हें देखती थी। She wished that she could also go with them. वो ये करती थी ख्वाहिश कि काश मैं भी इनकी तरह इनके साथ ऐसे ही जाती। One day Abdul came to her house with a letter. When he saw Chuskat he asked her why she did not go to school. One day Abdul came to her house with a letter. एक दिन अब्दुल उनके घर आया एक लेटर लेके। When she saw Chuskat, जब उसने चुस्कत को देखा, he asked her why she did not go to school. तो फिर उन्होंने उससे पूछा कि, कि चुस्कत स्कूल क्यों नहीं जाती है। Chuskat told him sad sadly, तो चुस्कत ने उसे बताया बिल्कुल क्या सैड तरीके से, I can not walk, कि मैं चल नहीं सकती। Abali can not carry me all the way to school every day. जो उसके फादर हैं वो उसको हर दिन स्कूल के रास्ते पर लेके नहीं जा सकते क्योंकि उनके लिए मुश्किल होता है उसको उठा के स्कूल तक पहुंचाने के लिए। I can not even come on my chair because the road to school is not levelled. और मैं अपनी जो ये चेयर है इसको स्कूल तक नहीं ले जा सकती चला के, क्योंकि जो स्कूल तक रोड है वो लेवल नहीं है, वो लेवल्ड नहीं है, यानी कि वो जो स्कूल तक रोड है वो ख़राब है, वो लेवल नहीं की गई है। Also how can I cross the river, और रास्ते में राइवर भी है तो वो मैं कैसे क्रॉस कर सकूँगी, क्योंकि मैं तो चल सकती नहीं, इसलिए ना ही मैं रोड पे अच्छी तरह व्हील चेयर को चला के ले जा सकती हूँ और ना ही मैं जो रास्ते में राइवर आता है उसको क्रॉस करके स्कूल तक पहुँच सकती हूँ, इसीलिए मैं स्कूल नहीं जाती हूँ। तो ये उसने अपना जो माजरा था ये अब्दुल को बताया। इससे आगे हम कल पढ़ेंगे। अल्लाह हाफिज़।